Hello friends, welcome to my YouTube channel. बेटा B.Com st semester programme और ऑनर्स वालों के लिए आज से हम एक वीडियो सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें हम मैं आपको B.Com का सिलेबस कराऊंगा, ठीक है। और हमारी जितनी भी वीडियोस आएंगी वो पार्ट्स में होंगी और मैं आपको पहले ही बता दूंगा। और मैं अपने चैनल पे एक, अ, इसके लिए प्लेलिस्ट बना दूंगा जिसमें B.Com फर्स्ट ईयर के सारी वीडियो एक साथ आपको मिल जाएंगे, ठीक है। बा-, आगे क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो भी मैं आपको क्लास में ये करवाऊंगा, ये हैंड रिटर्न में जो भी होगा, इसका मैं पीडीएफ बना के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके इसे अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे। और बेटा सारी चीजें साथ के साथ नोट करते हुए चलेंगे, तब जाकर आपको सही से पढ़ने में मजा आएगा, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं Depreciation Accounting. Depreciation Accounting का B.Com के अंदर हमारे पास जो वेटेज है वो 10 से 15 नंबर का है। बेटा 10 से 15 नंबर का ये चैप्टर आ जाता है। और ध्यान रखना कि यहाँ पर कुछ न्यूमेरिकल भी आ जाते हैं और कुछ थ्योरी का पार्ट भी इसके साथ आता है, यानी ऑन ऑन एवरेज ये 10 से 15 नंबर आपके पास कैरी करता है। तो स्टार्ट करते हैं Depreciation Accounting. Depreciation Accounting accounting standard 6 के अकॉर्डिंग चलता है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 6 का मतलब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपने पहले पढ़ा होगा। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का मतलब होता है जहां पर अकाउंट्स के रूल्स एंड रेगुलेशंस मेंशन होते हैं। तो डेप्रिसिएशन के रूल्स एंड रेगुलेशंस कहां पर मेंशन है? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 6 के अंदर। तो आ जाइए जरा स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक बेसिक सी बातें समझते हुए चलते हैं। आज की क्लास में मैं सिर्फ आपको डेप्रिसिएशन का मतलब और बेसिक सा इंट्रोडक्शन आपको समझाऊंगा। जरा देखिए, दिस एएस, ये एएस की बात कर रहा है। एएस का मतलब accounting standard 6, mandatory for all entities. बेटा जितने भी बिजनेस होते हैं, जितनी भी इंडस्ट्री होती हैं, जितने भी बिजनेस फर्म्स होती हैं, हर किसी के लिए मैंडेटरी है कि वो डेप्रिसिएशन का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करेगा। यानी कहने का मतलब जितने भी बिजनेस हैं सबके लिए ये कंपलसरी है कि आप डेप्रिसिएशन लगाओगे लगाओगे अपनी एसेट्स के ऊपर। अब बात आती है कि सर डेप्रिसिएशन क्या होता है। बेटा देखो, डेप्रिसिएशन का मतलब हमने पहले भी पढ़ा हुआ है और अब भी पढ़ रहे हैं। डेप्रिसिएशन का पहले एक बेसिक सा मतलब समझते हैं, फिर हम अकाउंटिंग वर्ड में यानी अकॉर्डिंग टू एएसबी इसका मतलब समझेंगे। जरा देखते हैं कि डेप्रिसिएशन का मतलब आपने अभी तक क्या समझा हुआ है। Depreciation means fall in the value of fixed tangible asset. Depreciation का मतलब क्या होता है? आपकी फिक्स टेंजिबल एसेट्स की वैल्यू में जो कमी आती है उसको बोलते हैं depreciation. Due to wear and tears, users of assets, time या चेंज इन टेक्नोलॉजी, इनकी वजह से अगर आपकी डेप इन चीजों की वजह से अगर आपकी एसेट्स की वैल्यू में कमी आती है तो उसको हम क्या बोलते हैं? डेप्रिसिएशन। लेकिन ध्यान रखना ये आपकी एक बेसिक सी डेफिनेशन हो गई। अगर हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बात करें कि वहां के अकॉर्डिंग अकाउंटिंग वर्ड में आपको कैसे डिफाइन किया गया है डेप्रिसिएशन को, तो यहां पे देखो डेप्रिसिएशन का मतलब क्या है। Depreciation is systematic allocation of depreciable value of depreciable assets, ठीक है, return of over useful life of asset irrespective the actual uses यूजिंग अप्रोप्रिएट मेथड। ये आपका अकॉर्डिंग टू एएस इसकी डेफिनेशन है डेप्रिसिएशन की। आप चाहे ये भी लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो, ठीक है। आ जाइए जरा और भी बातें चलते करते हैं आगे। पहले बेसिक बेसिक सी बातें हमने क्या समझी कि डेप्रिसिएशन का एएस कौन सा है, सिक्स, और ये मैंडेटरी है सारी एंटिटी के लिए। फिर मैंने कहा डेप्रिसिएशन का मतलब होता है fall in the value of fix होनी चाहिए tangible asset. Fix tangible assets की वैल्यू में जो कमी आती है उसको बोलते हैं डेप्रिसिएशन, और वो वैल्यू कम होने के रीजंस हो सकते हैं wear and tear, uses of asset, time, change in technology. और या तो अगर आप बिल्कुल ही लॉ के अकॉर्डिंग यानी एएस के अकॉर्डिंग चलना चाहते हो तो यहां पर मैंने एएस के अकॉर्डिंग में इनकी डेफिनेशन बता दी है। आगे बढ़ते हैं, मीनिंग ऑफ डेप्रिशिएबल एसेट। देखो मैंने कहा चाहे आप एएस के अकॉर्डिंग पढ़ो तब भी डेप्रिशिएबल एसेट्स वर्ड आता है, डेप्रिशिएबल एसेट्स का यूज वर्ड आता है, ठीक है। और यहां पर भी देखो तो डेप्रिशिएबल, डेप्रिशिएबल एसेट्स क्या होती है। देखो डेप्रिसिएशन क्या हर एसेट्स पे चार्ज होता है? हमने कहा नहीं। क्या डेप्रिसिएशन फिक्स टेंजिबल एसेट, जितनी भी फिक्स टेंजिबल एसेट सब पे डेप्रिसिएशन चार्ज होगा? नहीं। जरा देखो डेप्रिशिएबल एसेट्स कौन सी एसेट्स होती हैं, यहां पे देखो डेप्रिशिएबल एसेट्स वही एसेट्स होगी, यहां पे पढ़ते हैं डेप्रिशिएबल एसेट्स वो एसेट्स होंगी जिसकी लाइफ कैसी होगी, लिमिटेड होगी, काउंटेबल होगी, जिसकी काउंटेबल लाइफ होगी, लिमिटेड लाइफ होगी और उसकी लाइफ एक साल से ज्यादा होगी। देखो एक साल से ज्यादा होने का मतलब ये है, क्योंकि मैंने यहां पहले बोल दिया फिक्स टेंजिबल एसेट होनी चाहिए, फिक्स का मतलब ही क्या हुआ, उसकी लाइफ एक साल से ज्यादा हो। और पॉइंट नंबर टू, ये assets held for use in production of goods and services, administrative purpose और रेंटल पर्पस के लिए यूज होनी चाहिए। ध्यान रखना, दोबारा समझ लो, डेप्रीशिएशन का एएसए सिक्स, डेप्रीशिएशन मैंडेटरी है हर एंटिटी के लिए। डेप्रीशिएशन का मतलब होता है fall in the value of fixed tangible assets, और डेप्रीशिएबल एसेट्स वो एसेट्स होती हैं जिसकी लाइफ एक साल से ज्यादा हो बट लिमिटेड हो और काउंटेबल हो, और इसका यूज हम कर रहे हैं production of goods and services या एडमिनिस्ट्रेशन पर्पस, या आप बोल सकते हो सीधे सीधे सी बात है कि इस एसेट्स का यूज हम बिजनेस पर्पस के लिए करते हैं, उसी पे हम डेप्रीशिएशन चार्ज करते हैं। जैसे कई बार बच्चे को लगता है कि सर हमारे घर में भी कुछ एसेट्स है, हम उस पर डेप्रीशिएशन तो चार्ज नहीं करते, तो मैंने वही बात बोली कि बेटा दो कंडीशन फुलफिल करो, क्या उसकी लाइफ एक साल से ज्यादा है? यस। क्या काउंटेबल है? यस। क्या उसको आप प्रोडक्शन या फिर एडमिनिस्ट्रेशन या फिर रेंटल पर्पस के लिए, बिजनेस पर्पस के लिए यूज करते हैं? नहीं। अगर आप बिजनेस पर्पस के लिए उस एसेट्स को यूज नहीं करते तो आप उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करते हो। तो ये कुछ कंडीशंस हैं जिसके इन्हीं पे डेप्रिसिएशन चार्ज होगा। कुछ बातें और समझते हैं, कई बार और भी बातें हमारे दिमाग में आती हैं कि सर ऐसी कौन-कौन सी एसेट्स हैं जिस पे डेप्रिसिएशन चार्ज होगा या जिस पे डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होगा। मैंने कहा कि बेटा सिंपल सी बात है, आप ये दो कंडीशन याद कर लो कि उसकी लाइफ एक साल से ज्यादा हो और कैसी हो, काउंटेबल हो, लिमिटेड हो। नंबर टू, उसका यूज हम किसी भी तरीके से बिजनेस के लिए, पर्पस के लिए करें, तभी हम डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे, वरना डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बच्चा कहता है नहीं सर फिर भी मुझे बता दो किस पे डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होता। देखो मैं यहाँ पर कुछ बातें यहाँ पे मैंने अभी आगे पढ़ाऊंगा, यहाँ पे मैंने लिखवा दिया है कि depreciation not applicable on asset generated by nature. कोई भी एसेट अगर नेचर ने जनरेट करके हमें दिए तो उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होता। जैसे माइंस हो गया, oil, natural gas, live stock. Live stock का मतलब होता है जो जीवित चीजें होती हैं, जैसे, अ, कुछ हम ऐसा बिजनेस करते हैं जिसमें, अ, जिंदा चीजों का बिजनेस करते हैं, जीवित, जिनके अंदर जीवन है, जैसे, अम, फिश का बिजनेस करते हैं, हॉर्सेस का बिजनेस करते हैं, डॉग्स का बिजनेस, इन पे भी डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होता। वाटर या एनर्जी और लैंड, लैंड पे भी डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होता। ध्यान रखना, लैंड पे डेप्रिसिएशन चार्ज होता है जो खाली लैंड होगा। अगर लैंड के ऊपर कोई प्रॉपर्टी बनी हो तो उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज होगा। ठीक है, बात समझ आती है यहां तक कि क्या क्या पढ़ लिया हमने, एक बार फटाफट से देखते जाओ। सबसे पहले मैंने पढ़ा कि डेप्रिसिएशन का ए एस सिक्स है। फिर मैंने क्या बताया कि डेप्रिसिएशन मैंडेटरी है हर एंटिटी के लिए। फिर मैंने क्या बताया कि डेप्रिसिएशन सिर्फ उन्हीं एसेट्स पे चार्ज होगा जिसकी लाइफ एक साल से ज्यादा हो, लिमिटेड और काउंटेबल हो, और वो एसेट किसी ना किसी तरीके से बिजनेस पर्पज में यूज हो रही हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कुछ बातें और करते हैं। तो आ जाइए, कुछ बातें और करते हैं। यहां पर आ जाइए, कुछ बातें और समझते हैं। यहां पर देखो क्या लिखा है, डेप्रिसिएशन चार्ज करना है सिस्टमेटिक बेसिस से। ऐसा नहीं है कि आपने, अ, वैल्यू कम हुई और कि-, कितनी भी वैल्यू कम कर दी, ऐसे नहीं होगा। अकाउंट्स में डेप्रिसिएशन एक सिस्टमेटिक वे से चार्ज होता है, सिस्टमेटिक बेसिस से, और इस सिस्टमेटिक बेसिस को यहां पर हम मेथड्स ऑफ डेप्रिसिएशन के नाम से जानते हैं। यानी डेप्रिसिएशन एक सिस्टमेटिक वे में चार्ज करना है और उसको बोलते हैं मेथड्स ऑफ डेप्रिसिएशन। देखो मेथड्स ऑफ डेप्रिसिएशन बहुत है, हमारे B.Com के सिलेबस में मेनली दो आते हैं, तो मैं इन दो के ऊपर चर्चा करूंगा यहां पर, जैसे स्ट्रेट लाइन मेथड और डब्ल्यूडीवी मेथड। स्ट्रेट लाइन का मतलब और डब्ल्यूडीवी का मतलब आपको पहले से पता है, बाकी हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन करेंगे तो आगे करेंगे। फिर आके फिर बात आगे चलते हैं, कुछ बातें और समझते हैं। देखो क्या लिखा हुआ है, generally entities applied, generally entity apply WDV for plant machine और फर्नीचर। जनरली जो मतलब बिजनेस एंटिटी होते हैं, जनरली वो क्या करती हैं, डब्ल्यूडीवी प्लांट मशीनरी फर्नीचर के लिए अप्लाई करते हैं, और एसएलएम किसके लिए अप्लाई करते हैं, बिल्डिंग के लिए अप्लाई करते हैं, मेथड्स ऑफ डेप्रिसिएशन के अकॉर्डिंग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, फिर आगे बात करते हैं कि देखो डेप्रिसिएशन में आपने बार बार सुना होगा यूजफुल लाइफ, यूजफुल लाइफ। जब आपने इलेवंथ या ट्वेल्थ में पढ़ा होगा तो आपने यूजफुल लाइफ के बारे में पढ़ा होगा। यूजफुल लाइफ क्या होती है, वहां पर टीचर्स ने डिस्कस किया होगा, या मैं दोबारा से भी कर देता हूं कि यूजफुल लाइफ क्या होती है। देखो it means, इसका मतलब होता है expected life, expected life of assets which asset will be use.
इसका मतलब हुआ एसेट्स की वो एक्सपेक्टेड लाइफ जितने साल या जब तक उस एसेट्स को यूज करना है। बच्चा कहता है सर समझ नहीं आई बात। मैंने कहा बेटा देखो, एक मैंने कार ली, ठीक है, एक कार मैंने ली, कार जब मैंने खरीदी तो कार वाले ने मुझे बताया कि भाई देखो इस कार की जो इकोनॉमिक लाइफ है, मतलब ये कार जो चल सकती है मैक्सिमम, जो इकोनॉमिकली ये चले, इसकी लाइफ जो कंपनी ने बताई है वो टेन ईयर बताई है, दस साल तक ये कार आपकी चलेगी, ठीक है। मैंने कहा ठीक है, लेकिन मैंने अपने माइंड में ऑलरेडी सेट कर रखा था मैं इसे दस साल चलाऊँगा ही नहीं, मैं सिर्फ इसे कितने साल यूज करूँगा, पांच साल। तो देखो हो सकता है उस एसेट्स की लाइफ कुछ और हो, लेकिन मेरे लिए यूजफुल लाइफ कुछ और हो। मेरे लिए यूजफुल लाइफ कितनी है, पांच साल, लेकिन एक्चुअल लाइफ उसकी कितनी है, दस साल। तो इसी का, इसका भी बात समझना है। यूजफुल लाइफ का मतलब होता है कि मैं उस एसेट्स को या मेरा बिजनेस उस एसेट्स को कितने साल यूज करने के लिए एक्सपेक्ट कर रहा है, उसको बोलेंगे यूजफुल लाइफ ऑफ एसेट। देखो यूजफुल लाइफ ऑफ एसेट्स के हिसाब से डेप्रिसिएशन काउंट होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बताता हूं कि यहां पर मैंने बताया कार मान लेते दस लाख रुपए की थी, ठीक है, और कार मेरे लिए फाइव ईयर चलेगा, तो फाइव ईयर के हिसाब से मैंने इसे कितना डेप्रिशिएट किया, टू लाख पर ईयर, ठीक है, पर एनम के हिसाब से। हो सकता है कोई ऐसा भी पर्सन हो जो वो दस लाख, दस लाख की कार को दस साल चलाने के बारे में सोच रहा हो, यानी टेन ईयर चलाएगा, तो उसके लिए वो डेप्रिसिएशन कितना लगा उस पर, वन लाख पर एनम। तो ध्यान रखना वैल्यू ऑफ डेप्रिसिएशन इफेक्टेड होती है according to useful life. Useful life के अकॉर्डिंग भी डेप्रिसिएशन की वैल्यू पे चेंज आता है, ठीक है, ओके। यहां तक की बातें समझ आ गई। आ जाइए कुछ बातें और समझते हैं, कुछ बातें और समझते हैं। मेथड्स ऑफ डेप्रिसिएशन। अब बात आती है कि सर हो सकता है कई बार ऐसा हो कि सर मैंने ना गलती से ना एसएलएम लगा दिया, बाद में मुझे पता चला दो साल बाद कि नहीं नहीं मुझे तो डब्ल्यूडीवी लगाना था। या कोई बज-, कोई स्ट-, किसी को ऐसा कोई, कोई बिजनेस वाला आपसे ऐसे पूछता है कि सर मैंने तो डब्ल्यूडीवी लगा दिया, मुझे लगाना क्या था, एसएलएम लगाना था, ये तो गलती हो गई हमसे, अब हम क्या करें, चार साल निकल चुके हैं, पांच साल निकल चुके हैं, अब हम क्या करें। तो देखो ये इसकी भी पॉसिबिलिटीज हमारे पास है। देखो पढ़ते हैं क्या लिखा है, methods of depreciation can be changed. Method of depreciation change हो सकता है from WDV to SLM या फिर SLM to WDV if required. मतलब किसी भी मेथड को हम चेंज कर सकते हैं अगर रिक्वायरमेंट है तो, ठीक है। लेकिन चेंज करते समय ये कुछ बातें आपको ध्यान रखनी है। क्या बातें हैं? If methods of depreciation is change, इसको कहा जाता है चेंज इन Accounting पॉलिसी। अगर आप मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन चेंज करते हो तो इसको हम बोलते हैं अकाउंट की भाषा में चेंज इन Accounting पॉलिसी, ठीक है। And should be, should be retrospectively, यानी कहने का मतलब यह है कि अगर आपने मेथड को चेंज करने का डिसीजन लिया है तो ध्यान रखना ये चेंज फ्रॉम स्टार्टिंग होना चाहिए, ठीक है, रिट्रोस्पेक्टिवली होना चाहिए। मतलब सर, मतलब देखो अगर मान लेते हैं कोई एसेट 2011 में खरीदी गई है और उस पर डब्ल्यूडीवी के हिसाब से आपने डेप्रिसिएशन चार्ज किया था at the rate of 10% के हिसाब से, ठीक है, और 2020 में यानी 2020 के अंदर 2020 में आकर आपने सोचा कि इसको हम एसएलएम में चेंज कर देते हैं और at the rate of 10 percent. तो देखो एसएलएम में चेंज हो सकता है, ये पॉसिबिलिटीज हैं, आराम से चेंज होगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ध्यान रखना कि ये मेथड आपको रिट्रोस्पेक्टिवली करना पड़ेगा, चेंज फ्रॉम स्टार्टिंग, स्टार्टिंग से चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। अब बच्चे के दिमाग में बात है क्या मुझे सारे अकाउंट दोबारा से बनाने पड़ेंगे? नहीं, सारे अकाउंट दोबारा से नहीं बनाने पड़ेंगे। इसके इसी B.Com st semester में हमें यही पढ़ना है कि ये किस तरह से चेंज किया जाता है, ठीक है, ये किस तरह से चेंज करते हैं यही पढ़ना है। तो इसके ऊपर न्यूमेरिकली भी हम बात करेंगे, ये बड़ा टॉपिक है, आराम से इसके ऊपर बात करेंगे, ठीक है, और एग्जाम में क्वेश्चन भी यहीं से आएगा। ओके, आगे चलते हैं। इसके बारे में कुछ बातें और मैंने बताई। मैंने कहा बताया कि अगर आप मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन चेंज करते हो तो ये कुछ बातें आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। नंबर वन, पहला क्या है, ओल्ड पॉलिसी यानी ओल्ड मेथड आपको डिस्क्लोजर में देना पड़ेगा। Point number two, new method भी देना पड़ेगा। पॉइंट नंबर थ्री, रीजंस क्या थे चेंज करने के। नेक्स्ट क्या था, इफेक्ट क्या आया चेंज करने का। मतलब यह है कि अगर आप डेप्रीशिएशन का मेथड चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर सकते हो, लेकिन कंडीशन पहले यह है कि रिट्रोस्पेक्टिवली होना चाहिए और साथ में आपको डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। डिस्क्लोजर किस किस चीज का देना पड़ेगा कि न्यू मेथड क्या है, पुराना मेथड क्या था, रीजंस क्या है चेंज करने का और इफेक्ट क्या पड़ा चेंज करने का, ठीक है। ओके, इतनी सारी बातें समझ आई आपको। आगे चलते हैं, फिर बात आती है जो मैंने अभी बताया था कि डेप्रीशिएशन किन पर एप्लीकेबल नहीं होगा। इसका बड़ा सिंपल सा लॉजिक है कि डेप्रीशिएशन एप्लीकेबल नहीं होता जो गिफ्टेड बाय नेचर है उसके ऊपर, या तो आप ऐसे समझ सकते हो जिसकी लाइफ जो है वो लेस देन वन ईयर है, अगर वन ईयर से कम है तो भी, तो देखो इसको पूरा रिटर्न ऑफ कर दिया था, डेप्रीशिएशन नहीं करते, उसको राइट ऑफ कर देते हैं, ठीक है। और अगर को किसी की लिमिटेड लाइफ नहीं है, ठीक है, उसकी लाइफ जो है वो नॉट लिमिटेड है, लिमिटेड लाइफ ही नहीं है, लाइफ उसकी लिमिटेड आप बता ही नहीं सकते उसकी लाइफ कितनी है, ठीक है, तो भी डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होगा। इसका बेस्ट एग्जांपल है लैंड। लैंड की लाइफ लिमिटेड नहीं होती, हालाँकि लैंड गिफ्टेड बाय नेचर है, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ तक समझा रहा हूँ, ठीक है। आइए कुछ बातें आगे पढ़ने से पहले मैं सारी चीज़ों को एक बार रिकॉल करना चाहता हूँ, क्योंकि देखो डेप्रिसिएशन आपने ऑलरेडी एक बार पढ़ रखा है इलेवंथ क्लास में, या अदर बोर्ड के अगर स्टूडेंट होंगे तो ट्वेल्थ में ही पढ़ रखा होगा ना यूपी बोर्ड वालों ने, लेकिन ध्यान रखना वहाँ से हम यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें डिटेल में पढ़ रहे हैं, इतना डिटेल में हम इलेवंथ में नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। आ जाइए स्टार्ट करते हैं दोबारा से। मैंने क्या बोला कि Depreciation Accounting का एएस कौन सा है, एएस सिक्स। फिर हमने पढ़ा कि डेप्रिसिएशन मैंडेटरी हर एंटिटी के लिए। फिर मैंने अगर Accounting स्टैंडर्ड के हिसाब से डेप्रिसिएशन की डेफिनेशन देखना चाहे तो क्या है, डेप्रिसिएशन एक systematic allocation of depreciable value of depreciable asset written off over useful life of asset irrespective the actual uses using appropriate method, ठीक है।
ये है आपकी एएस के अकॉर्डिंग। अगर हम बेसिक से मतलब सिंपल लैंग्वेज में या सिंपल भाषा में इसको समझना चाहें तो ये है हमारे पास कि डेप्रिसिएशन का मतलब होता है fall in the value of fixed tangible asset due to wear and tears, usage of asset, time, change in technology, इन किसी की वजह से भी अगर हमारे एसेट्स की वैल्यू कम होती है तो इसको हम बोलते हैं डेप्रिसिएशन। फिर हमने बोला कि डेप्रिसिएशन हर एसेट्स पे नहीं लगाते, ये नहीं कि हमने जो भी फिक्स एसेट देख ली सब पे डेप्रिसिएशन लगा देंगे, नहीं। डेप्रिसिएशन लगाने के लिए डेप्रिशिएबल एसेट्स का पता होना चाहिए और डेप्रिशिएबल एसेट्स वो एसेट्स होंगी जिसकी लाइफ एक साल से ज्यादा हो बट लिमिटेड हो और काउंटेबल हो। पॉइंट नंबर टू हमने पढ़ा इसमें कि वो asset held for use in production of goods and services, administrative purpose और रेंटल के लिए यूज होती है, यानी सीधी सीधी सी बात है वो बिजनेस पर्पस के लिए यूज हो रही है। फिर हमने पढ़ा आगे, इसके बाद मैंने कहा डेप्रीशिएशन अगर आपके बिजनेस फॉलो करता है तो डेप्रीशिएशन जो है वो एक सिस्टमेटिक बेसिस से ही फॉलो करना है और इस सिस्टमेटिक को यहाँ पर बोलते हैं मेथड्स ऑफ डेप्रीशिएशन। हमारे B.Com st semester के अंदर मेथड्स जनरली जो हमारे पास क्वेश्चन आएंगे या फिर बेसिकली जो आते हैं वो आते हैं स्ट्रेट लाइन और डब्ल्यूडीवी। तो मैंने यहाँ पर स्ट्रेट लाइन और डब्ल्यूडीवी की चर्चा की है। हो सकता है आप किसी और यूनिवर्सिटी से हो, डीयू से ना हो या किसी और यूनिवर्सिटी देख लेना, मैक्सिमम जो क्वेश्चंस हमारे पास आते हैं वो सारे इसी के आते हैं, एसएलएम और डब्ल्यूडीवी के, ठीक है। अगर कोई अलग मेथड किसी का आता है तो मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके बताना। आगे चलते हैं। जनरली अगर हम ये दो मेथड्स को अगर कंपेयर करें तो जनरली जो एंटिटीज होती हैं यानी बिजनेस होता है वो प्लांट एंड मशीनरी और फर्नीचर पे डब्ल्यूडीवी लगाते हैं और एसएलएम लगाते हैं बिल्डिंग के लिए, ठीक है। फिर आप आगे बढ़ते हैं, यूजफुल लाइफ के बारे में मैंने बताया। यूजफुल लाइफ का मतलब कि कोई भी एसेट्स मेरे बिजनेस के लिए कितनी यूजफुल है, कितने साल यूजफुल है। जरूरी नहीं है कि जितना अदर बिजनेस के लिए उतना भी मैं वही सेम मेरे बिजनेस के लिए, ऐसा नहीं है, अलग-अलग हो सकता है। जैसे मैंने कार का एग्जांपल दिया था कि एक कार एक व्यक्ति के लिए दस साल के लिए भी यूजफुल हो सकती है और किसी व्यक्ति के लिए पांच साल के लिए भी हो सकती है, किसी व्यक्ति के लिए तीन साल के भी। तो अकॉर्डिंगली आप डेप्रिसिएशन की वैल्यू चेंज करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। डेप्रिसिएशन का मेथड मैंने बोला कि चेंज किया जा सकता है एसएलएम से डब्ल्यूडीवी में, डब्ल्यूडीवी से एसएलएम में या किसी अदर मेथड में, लेकिन ये चेंज हमेशा रिट्रोस्पेक्टिवली होना चाहिए, यानी चेंज फ्रॉम स्टार्टिंग होना चाहिए। और अगर आप मेथड को चेंज करते हो तो आपको डिस्क्लोजर भी देना चाहिए। डिस्क्लोजर में क्या क्या, new method, old method, reason क्या है चेंजेस के और इफेक्ट क्या पड़ा चेंज करने का, ठीक है। फिर मैंने बताया किस पे डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होता, जिस पे मैंने बोला कि एक वर्ड में समझ लो कि ऐसी कोई भी चीज जो जनरेटेड बाय नेचर है, गिफ्टेड बाय नेचर है, तो उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं होगा, या तो आप ऐसे समझ सकते हो, ठीक है, या फिर जिसकी लाइफ बोल सकते हो काउंटेबल या फिर लिमिटेड नहीं होती। आगे बढ़ते हैं, नीड्स फॉर प्रोवाइडिंग डेप्रिसिएशन। कई बार बच्चे के दिमाग में आता है कि सर हमने डेप्रिसिएशन तो इतना पढ़ लिया कि डेप्रिसिएशन ये, डेप्रिसिएशन इस पे लगेगा, उस पर नहीं लगेगा, यहाँ लगना है, ये ये इसके कंडीशंस हैं, लेकिन डेप्रिसिएशन हम प्रोवाइड ही क्यों करते हैं, क्या जरूरत है डेप्रिसिएशन प्रोवाइड करने की। ये देखो, ये कुछ पाँच पॉइंट्स मैंने लिख रखे हैं कि क्यों डेप्रिसिएशन हम चार्ज करते हैं, क्यों प्रोवाइड करना चाहिए। जरा देखो, सबसे पहले प्रोवाइड क्या करना चाहिए, to ascertain correct profit and loss. अगर हमारा बिजनेस डेप्रिसिएशन प्रोवाइड नहीं करता है तो हमें अपने बिजनेस का सही प्रॉफिट या लॉस पता नहीं चल पाता। क्यों नहीं चल पाता? क्योंकि हम डायरेक्ट एक्सपेंसेस तो माइनस कर देते हैं, यानी कि जो एक्सपेंसेस हमें दिख रहे हैं वो तो हम डिडक्ट कर लेते हैं, लेकिन जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं, यानी कि जो एक्चुअल में हो रहे हैं, लॉस हो रहा है या खर्चा हो रहा है लेकिन हमें दिख नहीं रहा। जैसे डेप्रीशिएशन है, हर साल मशीन की वैल्यू कम हो रही है लेकिन वो हमें दिख नहीं रही है, ठीक है, तो इसको भी हमें देखना पड़ेगा और इसे भी माइनस करना चाहिए, तभी हम सही प्रॉफिट और सही लॉस का पता कर सकते हैं। आगे बढ़ते to ascertain correct financial position. Correct financial position का मतलब होता है कि आपके बिजनेस की क्या औकात है। सिंपल सी बात है, आपके बिजनेस की क्या औकात है कि अगर आप डेप्रिसिएशन प्रोवाइड नहीं करते, जैसे मान लो कि मैं एक मशीन खरीद के लाया था जिसकी कीमत थी 20 लाख रुपए, ठीक है, 20 लाख रुपए। अगर मैं डेप्रिसिएशन प्रोवाइड नहीं करूँगा तो उस मशीन की कीमत आज भी 20 लाख है और आज से 10 साल बाद भी 20 लाख मेरे बुक में लिखी होगी, यानी बुक्स ऑफ फॉर्म लिखी होगी, यानी बिजनेस के अंदर लिखी होगी। तो इसीलिए जब तक हम डेप्रिसिएशन प्रोवाइड नहीं करेंगे तब तक हमें सही फाइनेंशियल पोजीशन का पता नहीं चलेगा। क्योंकि अगर जैसे मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल दिया, अगर मशीन 20 लाख की दिखा रहे हो आप और 10 साल तक आप डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं कर रहे तो आपने बुक्स ऑफ अकाउंट में बीस ही लाख दिखा रहे होगे, इसका मतलब वो आपकी गलत फाइनेंशियल पोजीशन है। तो डेप्रिसिएशन भी प्रोवाइड करोगे तभी फाइनेंशियल पोजीशन का पता चलेगा। आगे बढ़ते हैं, ascertain real cost of production. देखो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में हम क्या करते हैं, मोटी मोटी चीजें तो हमें समझ में आते हैं, जैसे कितना मटेरियल लग गया, कितनी लेबर लग गई, ये पता चल जाएगा। लेकिन जिस मशीन पे प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है, जो मशीन यूज की जा रही है उसकी वैल्यू भी तो दिन ब दिन कम हो रही है, उसकी च-, उसकी कॉस्ट भी तो कहीं से निक-, रिकवर होनी चाहिए, तो वो भी हम यहाँ पर कॉस्ट में ऐड करेंगे, मशीन का जो वैल्यू कम हो रही है, इसलिए ट्रू कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का पता चलेगा। आगे चलते हैं, make provision for replacement of asset. ये तो आपको सिंपल सा समझ में आना चाहिए कि जैसे मान लो अगर मेरे, मैंने अभी एग्जाम्पल पीछे कार का लिया था, कार का एग्जाम्पल लिया था कि अगर मेरे कार की वैल्यू 2 लाख रुपए पर एनम घटती है, हर साल 2 लाख कम होती है, तो मुझे ये पता है कि मेरी वैल्यू हर साल 2 लाख कम हो रही है, तो मैं क्या करूँगा, अपने प्रॉफिट से या अपनी इनकम से एक ना प्रोविजन बना लूँगा, एक पैसा इकट्ठा करना शुरू कर दूँगा, क्योंकि मुझे पता है 5 साल के लिए मैंने कार ली थी तो 5 साल में कार की वैल्यू खत्म हो जाएगी, यानी मेरे लिए आउट ऑफ यूज हो जाएगी, है ना, मैं उसको स्क्रैप में बेचूँगा, तो मुझे नई एक कार लेनी पड़ेगी। तो इसीलिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए प्रोविजन बनाना शुरू कर दूँगा, क्योंकि हर साल मुझे पता है 2 लाख कम और प्रोविजन बना के मैं नई कार ले लूँगा। फिर आती है लीगल रिक्वायरमेंट। देखो लीगल रिक्वायरमेंट भी है कि आपको डेप्रीशिएशन लगाना ही पड़ता है, जैसे इनकम टैक्स की, जैसे कंपनी अकाउंटिंग की, कि डेप्रीशिएशन आपको लगाना ही पड़ेगा, ठीक है।
यहाँ तक हम आज करेंगे, जिसमें मैंने डेप्रिसिएशन का इंट्रोडक्शन सिर्फ आपको बताया है। कुछ न्यूमेरिकली भी हम चीज़ों को करेंगे। मैंने बोला कि ये वीडियो सीरीज में आया करेंगी तो मैं एक प्लेलिस्ट बना दूंगा और इस वीडियो का जो लिंक होगा वो अपने फ्रेंड्स में शेयर करें जो B.Com st semester की तैयारी कर रहे हैं और किसी भी यूनिवर्सिटी के अगर Depreciation Accounting है तो उनके लिए ये यूजफुल है, ठीक है। और ये जो मैंने हैंड रिटन में लिखा हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप अपनी कॉपी में इसको नोट कर लेंगे, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में, बाय।